बारिश आ जाए ना तो आलू प्याज का और भी ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। लहसुन वगैरह सब साथ में मैं नहीं रखती, प्याज को अलग रखती हूँ, लहसुन को भी अलग रखती हूँ और आलू को भी। यदि कोई प्याज ख़राब हो गई है तो उसको निकाल दें, यदि उसी में छोड़ देंगे तो और दूसरी प्याज भी जल्दी ख़राब हो जाती है। यदि प्याज बहुत सारा स्टोर करना चाहते हैं तो गर्मियों के मौसम में बहुत अच्छी प्याज मिलती है, उस टाइम पे ख़रीद ले तो अच्छा रहता है। देखिए आलू को भी मैंने सेपरेट रखा है, चेक कर लेते हैं ये कैसे हैं अभी। नीचे की तरफ भी चेक कर लेना चाहिए क्योंकि दबा हुआ रहता है ना आलू, ये सब थोड़े बहुत उग ही जाते हैं। तो देखिए ये कॉर्नर में पड़ा हुआ आलू बिल्कुल थोड़ा सा उग रहा है। <laughs> आलू अभी अच्छा ही है तो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, डार्क ग्रीन हो जाए तो ऐसे आलू को पकाना खाना नहीं चाहिए। थोड़ा बहुत है तो कोई बात नहीं, मैं यूज़ कर लेती हूँ। प्याज अच्छी है और थोड़ी उग रही है तो उसको फेंकने के बजाय उसको मिट्टी में या पानी में उगा सकते हैं। स्प्रिंग अनियंस आपका तैयार हो जाएगा। सड़ा है तो फेंक देना है। तो आलू और प्याज को अलग-अलग रखेंगे ना तो जल्दी नहीं सड़ते, बहुत ही रेयर होगा कि आलू या प्याज सड़ेगा। तो बहुत ही अच्छा तरीका है कि आलू प्याज या लहसुन भी रख रहे हैं तो अलग-अलग रखें। और बीच-बीच में कभी-कभार आलू प्याज लहसुन जिस भी बास्केट में रखें हैं थोड़ी साफ़ सफाई कर देनी चाहिए। लेकिन इसको स्टोर करना है ड्राई, कूल और थोड़े डार्क प्लेस में। थोड़ा अंधेरा होना चाहिए और अंदर ज़्यादा नमी नहीं होनी चाहिए, अच्छा वेंटिलेशन होना चाहिए उस रूम में और लाइट ज़्यादा नहीं आना चाहिए, तो बहुत अच्छा रहेगा। आलू और प्याज एकदम फ्रेश बने रहेंगे, ताज़ा रहेंगे बहुत दिन तक, लंबे टाइम तक। ऐसी जगह है घर में तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी आलू प्याज और लहसुन ला के रख सकते हैं, साल साल भर तक ख़राब नहीं होता है, बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन आपको ऐसे ध्यान रखना है बीच बीच में। बास्केट है तो आप बाहर ला सकते हैं, लेकिन बास्केट नहीं है तो अंदर ही उस रूम में उसकी साफ़ सफाई बीच बीच में करनी है। देखिए लहसुन भी मैंने सेपरेट रखा है, लहसुन की भी बीच बीच में साफ़ सफाई करते रहना चाहिए। लहसुन भी ड्राई हो जाते हैं और ड्राई होते होते थोड़े सड़ भी जाते हैं, कभी-कभी उगने भी लगते हैं ज़्यादा मॉइस्चर से। ऐसा ना हो इसके लिए इसकी भी साफ़ सफाई जैसे आप आलू और प्याज की करते हैं तो वैसे ही इसकी भी जो एक्स्ट्रा छिलके पड़े हुए हैं सारा निकाल देना चाहिए। साफ़ सफाई रखनी बहुत ज़रूरी है। थोड़ा उलट पलट भी देंगे ना लहसुन प्याज और आलू को तो एरिएशन अच्छा होता है और पता भी चल जाता है सड़ रहा है कि उग रहा है, कैसा है, सब कुछ।
तो यदि आप चाहते हैं कि आलू, प्याज, लहसुन ज़्यादा दिन तक टिके, सड़े नहीं, इसके लिए आप उसको अलग-अलग बास्केट में रख दीजिए, या फिर बास्केट में नहीं रखते, ऐसे ही फ्लोर पे रखते हैं आप, तो थोड़े-थोड़े डिस्टेंस में रख दीजिए। तो इससे ना बहुत अच्छा रहेगा। आलू प्याज बहुत लंबे टाइम तक टिकेंगे, लहसुन भी बहुत लंबे टाइम तक टिकेगा। और बिल्कुल वैसे ही रखना है, डार्क, ड्राई और कूल प्लेस में रखना है। बढ़िया हवा आनी जानी चाहिए कमरे में, वेंटिलेशन अच्छा होगा तो बहुत अच्छा रहेगा। तो इससे इसकी लाइफ बढ़ जाएगी और आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी स्टोर करके रख सकेंगे।